नमस्कार, स्वागत है आपका फायदेमंद फंड्स में और मैं हूं आपका दोस्त नीरज। और आज एक बिल्कुल नए तरीके के फंड पे हम लोग बातचीत करेंगे और वो आम फहम जो कैटेगरीज होती हैं उनसे थोड़ा डिफरेंट है और उसमें किस तरह निवेश करना चाहिए, क्यों निवेश करना चाहिए और उस फंड की खासियत क्या है, इन सब पे बातचीत होगी। उसका नाम है White Oak Special Opportunities Fund. अब नाम से आप थोड़ा थोड़ा अंदाजा लगा रहे हैं कुछ खास है इसमें, क्योंकि नाम में ही स्पेशल लग गया है। और इसको जो मैनेज कर रहे हैं फंड मैनेजर्स की एक पूरी टीम है। साथ ही इसका जो कॉन्सेप्ट है, जो इसके हेड ऑफ प्रोडक्ट और स्ट्रेटजी है Chirag Patel जी, वो हमारे साथ स्टूडियो में है। 15 मई से 29 मई के बीच में इसका एनएफओ खुला हुआ है। तो अब आपको समझाते हैं कि ये क्या है, इसकी फिलॉसफी क्या है। चिराग जी, बहुत स्वागत है आपका। ये नाम से लगता है कि कुछ खास है इसमें, क्या खास है?
यस, तो थोड़ा मैं लंबा आंसर दूंगा क्योंकि नया कैटेगरी है।
हाँ दीजिए ना। हाँ
तो बेसिकली कभी-कभी क्या होता है कि स्पेशल अपॉर्चुनिटीज़ होती क्या है, तो कोई अपॉर्चुनिटीज़ होती है, कोई इवेंट्स होती है या चैलेंजेस।
हाँ।
कभी-कभी कंपनी स्पेसिफिक होती है, कभी-कभी सेक्टर स्पेसिफिक होती है और कभी-कभी पूरी इकोनॉमी स्पेशल सिचुएशन बन जाती है।
राइट।
जैसे कि जब डिमोनिटाइजेशन हुआ था तो पूरा banking sector was a special situation, there is a scepticism. फिर जब कोविड हुआ था ना, ये कभी-कभी बनती है ऐसी घटनाएं, once in our life time, तो पूरा इकोनॉमी ही स्पेशल सिचुएशन बन गया था। आपको पता ही नहीं था कि लॉकडाउन कब खुलेगा, वैक्सीन कब मिलेगी, व्हाट इज आवर सिचुएशन. और कंपनी स्पेसिफिक तो बहुत सारी चीज़ें हो सकती है इसमें, जैसे कोई कॉर्पोरेट एक्शन होती है, डीमर्जर होता है, एक्विजिशन होता है, जियोपॉलिटिकल इश्यू होता है कभी-कभी, उसके वजह से कोई पूरा सेक्टर में अपॉर्चुनिटी क्रिएट होती है, वॉर होते हैं, उसके वजह से आपको डिफेंस में अपॉर्चुनिटीज मिल सकती है।
हम्म
कभी-कभी कोई नया बिजनेस सेगमेंट खुल सकता है, new trends, innovation, technological disruption, ये ब्रॉडर चीज़ें हैं। अगर आप छोटी-छोटी चीज़ें देखो कि जैसे कोई कंपनी में स्ट्राइक हो गई, लिटिगेशन हो गया, टॉप मैनेजमेंट में चेंज हो गया, प्रोडक्ट रिकॉल हो गया, प्रोडक्ट में डिफेक्ट आई, मैगी में लेड निकल आया, राइट।
हम्म मैगी में लेड निकल आया, ये
तो टॉप मैनेजमेंट में की पर्सन ने जॉब छोड़ दी, कस्टमर एक्विजिशन रिलेटेड इश्यूज होते हैं, ब्रांड रिलेटेड इश्यूज होते हैं, there are lot more issues which are faced by companies from time to time.
छोड़ दिया।
उसके वजह से ना दो चीज़ होती है, ऐसा नहीं है कि नेगेटिव ही होती है, कभी-कभी पॉजिटिव भी होती है। अब आप देखिए जब भी कोई नेगेटिव चीज़ होती है,
पॉजिटिव आप छोड़ देंगे,
हाँ पॉजिटिव में भी हो सकता है, तो दो अपने बात डिवाइड कर देते हैं स्पेशल सिचुएशन, नेगेटिव इवेंट्स और पॉजिटिव इंपैक्ट इवेंट।
ओके, पहले नेगेटिव इवेंट्स बताइए।
तो नेगेटिव इंपैक्ट जब आती है तो होता क्या है कि ज़्यादातर लोगों के पास ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं होती और ज़्यादा एनालिटिकल एज भी नहीं होता। तो सबसे पहला रिएक्शन होता है पैनिक और फियर।
तो भाई इसको तो बेच दो आप। अब प्रॉब्लम तो होता है ऑन द सरफेस, मगर जब आप उसकी इंट्रिंसिक वैल्यू निकालते हो तो प्रॉब्लम से कैश फ्लो पे इंपैक्ट पाँच परसेंट की हो सकती है, मगर स्टॉक पंद्रह परसेंट करेक्ट हो सकता है because of panic reaction, because seller होता है हमेशा कंसंट्रेटेड होता है और उसके वजह से स्टॉक अपने इंट्रिंसिक वैल्यू से नीचे ट्रेड कर सकता है।
Panic reaction. हम्म
अब जब के पॉजिटिव इवेंट होती है ना, जनरली उसको मार्केट मिसअंडरस्टूड करता है, राइट, और उस पर नीजर्क रिएक्शन नहीं आते, लोग आराम से एक्ट करते हैं।
हम्म
तो उस पर क्या होता है कि मिसप्राइजिंग क्रिएट होती है, इंट्रिंसिक वैल्यू ज़्यादा बढ़ती है मगर स्टॉक का प्राइस उतना रिएक्ट नहीं करता।
हम्म हम्म
ये दोनों इवेंट की वजह से स्टॉक अपने इंट्रिंसिक वैल्यू से नीचे ट्रेड कर सकता है। That gives you a good opportunity to have a meaningful exposure into that sector और a stock.
correct. Hmm
So this is what is the basic premises of ये स्पेशल अपॉर्चुनिटीज फंड।
special अपॉर्चुनिटी.
तो that is what we try to identify, analyse and then we create a portfolio.
Hmm
तो इसमें कोई भी सेक्टर एक्सपोजर रह सकता है, इसमें कोई भी मार्केट कैप एक्सपोजर रह जाता है, मगर इसमें आपको थोड़ा सेक्टरल एक्सपोजर स्क्यूड मिल सकता है, थोड़ा मार्केट कैप एक्सपोजर भी स्क्यूड मिल सकता है टुवर्ड्स जहां पे भी अपॉर्चुनिटी हो वहां पे
हम्म और इसी का कॉन्ट्ररी पॉजिटिव इवेंट भी हो सकता है
पॉजिटिव इवेंट्स भी हो सकते हैं,
जो स्पेशल सिचुएशन क्रिएट कर रहा है और आपको लगता है कि यहाँ से फिर ये मौके पे चौका लगना चाहिए, तो इधर उधर आप लोग लगा लेते हो मौके पे चौका लगाना है, इस फंड का नाम ये होना चाहिए कि सही है <laughs> मौके पे चौका वाला फंड है।
मौके लगना चाहिए। हाँ सर, देखो तो आपको एक तो है ना, आपको अपॉर्चुनिटी सेंस होनी चाहिए, ठीक है।
ओके। हम्म
सब अब सेंस तो सब लोग कर लेता है, आपको उस पर सीज भी करना पड़ता है कि भाई आपने सेंस तो कर लिया, फिर उसको सीज करो, बाई करो।
हम्म हम्म
अब बाई करने के साथ आपको थोड़ा साइज भी करना पड़ता है।
हम्म
तो sensing the opportunity, seizing it and sizing it, these are the three important aspect to create a portfolio in this kind of fund,
hmm hmm okay, पहले सेंस करो, फिर सीज करो और फिर साइज करो।
and then size करो।
दैट्स दैट्स रियली नहीं, आपने कहा हर आदमी कर, हर आदमी कैसे कर सकता है? हर आदमी करता तो फिर तो फंड लाने की जरूरत ही नहीं पड़ती, आप ही लोग कर सकते हो इसको। क्योंकि आपने जो एक बात कही ना, बड़ी कोर है वो, कि लोग पैनिक कर जाते हैं, उनको लगा रहे यार इस कंपनी में तो अब, अब तो ये पता नहीं क्या हो जाएगा, सब बेच बाच के निकल गए।
हम्म हम्म
वहाँ पे आप लोगों का रोल आता है ना, फंड मैनेजर सेंस करता है नहीं नहीं यार ये जबरदस्ती रिएक्शन कर, ऐसा कुछ हुआ नहीं है, राइट।
यस
सो अब मुझे आप ये बताइए कि जैसे आपने जो आप एक बनाया, आपने कहा कि कैप की कोई बंदिश नहीं है, आप कहीं भी देख सकते हैं अपॉर्चुनिटी, वो आपको मिल सकती है। तो कितने आइडियाज़ अपने पोर्टफोलियो में एट ए टाइम आप रखेंगे, उसमें कंपोजिशन किस तरह होगा? मेरा सवाल है कि क्या ज़रूरी है कि आपके पोर्टफोलियो में जो भी आप नंबर सभी आप मुझे बताएंगे सारे स्पेशल सिचुएशन मिले आपको एक समय, ऐसा ऐसा होगा क्या?
सर देखो, मैंडेट के हिसाब से 80% of the portfolio should be investing into special opportunities.
Numbers are not restricted, percentage is restricted, अस्सी परसेंट है।
Number is, हाँ, परसेंटेज is अस्सी परसेंट आपको।
कितने शेयर रखोगे आप अपने इस पोर्टफोलियो में जितने मिल जाएं?
अब इसमें जनरली जो फ्लेक्सी कैप कैटेगरी होती है ना, उससे एक कॉन्सेंट्रेटेड पोर्टफोलियो होगा।
ओके,
मान लो उसमें अस्सी नब्बे स्टॉक है फॉर एग्जांपल, तो इसमें आपको पचास साठ या चालीस भी स्टॉक्स हो सकते हैं।
पचास मान लो, पूरे भारतवर्ष में शायद ही कोई ऐसा इन्वेस्टर हो जिसने वहाँ पैसा न लगा रखा हो।
हाँ,
मैं चूंकि आपका फंड अभी है नहीं, कोई स्टॉक है नहीं, इसलिए एग्जाम्पल के लिए नाम ले सकते हैं। वोडाफोन की बात मैं कर रहा हूँ। कितने सालों से बेचारा कहाँ से कहाँ पहुँच गया, किसी को ये होप नहीं थी ये कंपनी बचेगी, लेकिन कंपनी सर्वाइव कर रही है, कैसे भी कर रही है पता नहीं। अब उसमें एक स्पेशल सिचुएशन बनी कि उन्होंने बीस हज़ार करोड़ रुपए रेज किए ना, अब ये ले आए, एफपीओ भी हो गया, प्रमोटर ने भी डाल दिया। क्या इसको स्पेशल सिचुएशन आप मानते हैं या नहीं? ये है स्पेशल सिचुएशन कि नहीं है?
सर देखो,
ऐसी सिचुएशन बहुत सारी आती होंगी कि एकदम मरी गिरी कंपनी, चलो यार इसको रिवाइव कर रहे हैं, तो आप लोग इस, इस सिचुएशन को कैसे एनालाइज करते हैं?
ऐसी, हाँ, अब हम इंडस्ट्री, हाँ, तो बेसिकली मैं इलास्ट्रेशन के लिए इसको हम सोच सकते हैं कि ये, ये चीज़ हुई कि काफ़ी टाइम से industry is in problem, right, stock company is in problem, और अब उसमें कुछ रिवाइवल के होप दिख रहे हैं, राइट, एग्जिस्टिंग प्लेयर्स भी है, तो इन्वेस्टमेंट टीम पूरा उसका एनालिसिस करती है, कॉम्पिटिटर इम्पैक्ट क्या है, what is the impact of new investment that is coming, and then they analyse the situation, then arrive at a conclusion.
हाँ हाँ, ऑफ कोर्स। hmm हम्म हम्म
तो पहले तो कंक्लूजन पे अराइव करते हैं, फिर भाई कितना खरीदना है, वेट मैनेजमेंट होता है, तो all this thing will happen. मगर हाँ, ये स्पेशल सिचुएशन है कि नहीं है, तो पहले है, देखो स्पेशल सिचुएशन डिस्गाइज्ड भी होती है, सारी स्पेशल अपॉर्चुनिटीज अपॉर्चुनिटीज नहीं होती, कोई डिस्गाइज्ड अपॉर्चुनिटी होती है।
हम्म हम्म हम्म
जैसे कि कुछ इंडस्ट्री का टर्मिनल वैल्यू बहुत नज़दीक है, या तो प्रोडक्ट ऑब्सोलेट है, या तो अकाउंटिंग प्रॉब्लम्स बहुत है, कंप्लायंस इश्यूज बहुत है, वहाँ पे ये डिस्गाइज्ड अपॉर्चुनिटीज़ भी हो सकती है।
हम्म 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 हम्म
अब स्पेशल अपॉर्चुनिटीज़ में ना तीन चीज़ें होती है कि कोई स्पेशल चीज़ हमेशा के लिए स्पेशल अपॉर्चुनिटीज़ रहे, so that is not an opportunity.
हम्म
Special opportunity should come to the normalcy, तब जाके वेल्थ क्रिएट होती है।
हम्म।
तो
तो, तो आप लोग एनसीएलटी वालों वाली खबरों पर बहुत ध्यान रखते होगे है ना, उधर क्या कौन किसकी, कौन बिक गया, कौन कितने हेयर कट पे किसने लिया, वही तो स्पेशल सिचुएशन बना रहे हैं वहाँ पे, है ना। जैसे एक और एग्जांपल लेते हैं, उसका नाम नहीं लेते हम, बहुत छोटी कंपनी है। एक छोटी सी कंपनी ने एक अनलिस्टेड ठीक ठाक चलती हुई प्रॉफिट बनाती हुई कंपनी को एक्वायर कर लिया।
बराबर है।
वो कंपनी मशीनरी का काम करती है मोटे तौर पर, डिफेंस का भी, स्पेस का भी, जो बनवा लो, वो बहुत अच्छी कंपनी है एज ऑन डेट। अब उसको जिसने एक्वायर किया वो बहुत कमज़ोर कंपनी, लेकिन उसने एक्वायर किया। अब पता नहीं ये क्यों किस तरह से मर्जर हो रहा है।
हम्म।
ऐसे भी सिचुएशन क्रिएट होते होंगे।
सर देखो, ये जो आप पर्टिकुलर कैटेगरी बोलते हो ना, इसको बोलते हैं डिस्ट्रेस्ड इन्वेस्टिंग और turn around stories.
ओके, हाँ, turn around stories,
Special opportunity fund is not distressed investing, it can be part of it, a small part of it, turn around story या distressed investing.
okay, ये इसमें कंसिडर नहीं होगा। okay,
Special opportunities can be in a good company also. जैसे कि बहुत अच्छी कंपनी हमेशा महंगी मिलती है, उसमें जब स्पेशल अपॉर्चुनिटी आए तभी वो सस्ती मिलती है, right.
हम्म हम्म
So that is also bigger part of the portfolio.
राइट। एग्जिस्टिंग प्लेयर है, इनकम्बेंट्स है और चैलेंजर्स होते हैं।
हम्म।
जो एग्जिस्टिंग प्लेयर है और नया आता है challengers, that can be the part of the portfolio. Turn around stories जो आपने बोला, that can also be part of the portfolio. तो
ये जैसे एक बहुत बड़ी केमिकल कंपनी है, वो अपनी इंटरनेशनल सीड कंपनी का ipo लाना चाहती है, या एक और कंपनी जो अपनी यूएस सब्सिडरी का ipo फाइल कर रही है, ये सब भी स्पेशल सिचुएशन है।
जैसे स्पिन ऑफ हुआ, स्प्लिट ऑफ हुआ, कार्व आउट हो गया, ये सारी जो चीज़ें हैं कॉर्पोरेट एक्शन, तब मिसप्राइजिंग होती है क्योंकि मार्केट को उसको वैल्यू करने नहीं आता, समझ में नहीं आता, मिसअंडरस्टूड होती है या कॉम्प्लेक्स टू अंडरस्टैंड होती है, राइट।
स्पिन ऑफ हुआ, स्प्लिट हो गया, हाँ हाँ, ओके, समझ नहीं आता है। हम्म,
दूसरा, कभी-कभी वो रिस्पेक्टेबल पोर्टफोलियो के लिए अच्छा नहीं लगता, कंट्रोवर्शियल हो सकता है, राइट।
हाँ,
कभी-कभी उसको एनालाइज करना सरफेस पे ऐसा लगता है फंडामेंटली कुछ प्रॉब्लम है, मगर जब एनालाइज करो तो आपको क्लैरिटी ज़्यादा आती है।
हम्म,
तो जनरली ये थोड़ी ना अनकंफर्टेबल पोजीशंस होती है when at the time of buying.
हम्म, हम्म,
But जैसे मैंने बोला है कि हाँ, कन्विक्शन आपका तब आता है जब आपका उस पर पूरा ग्रिप हो, आपका पूरा एनालिसिस हो।
कन्विक्शन होता है।
जैसे कि we are having a big well resource investment team, उसमें फोरेंसिक एक्सपर्ट्स भी है, they do all this type of due diligence.
exactly. तो आ-, आपके पास फॉरेंसिक एक्सपर्ट भी होगा, क्योंकि ऐसे में तो फॉरेंसिक एक्सपर्ट रखना पड़ेगा।
तो हाँ, we have in house, yes, we have in house forensic expert also. तो all due diligence are being carried out and then we invest into this kind of opportunities.
hmm. इस पूरे, इस तरीके के जो आइडियाज़ हैं या इस फंड में किस तरह के रिस्क आप देखते हैं जो फोरसीएबल होंगे, जिनको अवॉइड करेंगे आप, या आपको लगता है कि यार ये सिचुएशन है तो ये थोड़ा रिस्की है, या इस, इसमें रिस्क क्या है?
देखो, जब कोई इंडस्ट्री और प्रोडक्ट ऑब्सोलेंस की तरफ होता है तो वो हमेशा आपको सस्ता ही दिखता रहेगा, मगर वो और सस्ता होता जाता है,
हम्म, ओके, वहाँ कुछ भी क्रिएट हो जाए वो उसका कुछ होने नहीं है।
कुछ भी उसका कुछ हो नहीं सकता।
हाँ,
So that is one type of category, वो जनरली अवॉइड, जिसका टर्मिनल वैल्यू बहुत नज़दीक है, मतलब ये बिजनेस ही है कि वो लंबा एग्जिस्ट नहीं कर सकता because of new technological development और व्हाट एवर हैपनिंग।
हम्म,
तीसरा कि जहाँ पे अकाउंटिंग इश्यूज बहुत है, कंप्लायंस इश्यूज बहुत है, रेगुलेटरीज इश्यूज बहुत है और वो फ्रीक्वेंट है, तो ये कुछ कैटेगरीज होती है जहाँ पे आपको डिस्गाइज्ड स्पेशल अपॉर्चुनिटीज में, मतलब वो लगती है on the surface special opportunities, मगर वहाँ पे एक्चुअली वो है नहीं।
हम्म, बट एक्चुअली है नहीं वो। हाँ,
तो क्या करना वो इंपॉर्टेंट है, क्या नहीं करना वो भी इतना ही इंपॉर्टेंट है।
इंपॉर्टेंट है। अच्छा, एक उदाहरण लेते हैं पास्ट का। सत्यम में इतना बड़ा कांड हो गया, बैलेंस शीट पूरी कुक्ड थी, वो एक स्पेशल सिचुएशन थी क्या?
हम्म, हम्म, हम्म। आप देखो वहाँ पे एक अच्छा प्लेयर ने उसको एक्विजिशन किया, तब वो बन गई।
राइट, तब वो बन गई सिचुएशन।
अगर वो नहीं होता ना तो,
तो उस समय ये फंड अगर होता तो आप पक्का लेते, <laughs> है ना?
तो हो सकता है। <laughs>
अब इसको तो बोल सकते हो यार, 20 साल की होगी पुरानी घटना, वही तो कह रहा हूँ, इतनी पुरानी घटना, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं।
2007 की बात हो गई, 8 की। <laughs>
मतलब एक्चुअली परफेक्ट एग्जांपल इस टाइप से होते हैं कि डिस्ट्रेस हुआ, कोई बड़ा आदमी आया और उसने लिया, तो ये स्पेशल सिचुएशन बन गई।
इस टाइप्स की हो गई।
या कोई हाइव ऑफ होने वाला है, आपको लगता है कि यार इसमें चार छः कंपनी इसके अंदर से निकलने वाली हैं, S O T P value पे आपने कर लिया, बहुत सारी कंपनियां अनाउंस भी कर रही हैं कि हम तो सब सब अलग अलग करेंगे सब कुछ, फिर या कहीं पे मर्जर होने वाला है इस टाइप से।
S O T P value company की कर लिया। हाँ, यस यस, हाँ
So how do you find out, कैसे ढूंढते हैं आप ये सब कंपनियां?
सर देखो, बहुत बड़ा टीम है एनालिस्ट का, वो लोग हर कंपनीज को ट्रैक करते हैं, प्राइमरी रिसर्च करते हैं, सप्लायर को मिलते हैं, कस्टमर को मिलते हैं, कंपटीटर को मिलते हैं।
हाँ हाँ हम्म
So they are having those information edge.
हम्म
और अचानक मार्केट से कुछ हुआ, आपके टीवी चैनल पे फ्लैश हुआ, मार्केट करेक्ट हुआ, स्टॉक करेक्ट हुआ, उस टाइम पे एनालिस्ट के पास पूरा कैलकुलेशन होता है। कभी कभी ऐसा है तो कोई टेंडर रिजेक्ट हो गया, स्टॉक करेक्ट हो गया, मगर उसका ऑर्डर बुक तो फुल है, उसकी कैपेसिटी तो पूरी यूटिलाइज है, उसको कोई फर्क ही नहीं पड़ता, मगर स्टॉक करेक्ट हो गया।
हम्म हम्म हम्म
अब जो एनालिस्ट है उसके पास वो एज होता है।
हम्म।
तो वही चीज़ है कि ड्यू डिलिजेंस स्पॉन्टेनियस होता है इसका।
इसका मतलब ये है कि आप लोग चैनल परमानेंट देखोगे सारे ना, जो कि किसी भी समय कुछ भी फ्लैश हुआ तो, है ना।
हाँ सर,
बाकी फंड मैनेजर के बाद ये लिबर्टी नहीं देखते यार, हम तो आज दिन भर में करेंगे फिर देखेंगे, लेकिन आपको देखना पड़ेगा क्योंकि न्यूज़ कभी भी आ सकती, कभी बम फट सकता है ना कि यार ये गड़बड़ हो गई कंपनी में अचानक से, हम लोग भी बड़ा पैनिक कर जाते हैं, अरे यार अचानक से क्या हो गया ये, चलो कवर करते हैं। तो ये ये एक सिचुएशन बनेगी। अब मुझे क्यों समझाइए इसमें जो जो लोग इसमें दिलचस्पी लेंगे, पैसा लगाना चाहते होंगे, लगाएंगे, वो किस तरह की प्रोफाइल के लोग होने चाहिए? बहुत जिनको थ्रिलिंग एडवेंचरस लोग हैं, रिस्क ज़्यादा लेना पड़े क्योंकि रिस्की फंड है ये, है ना, उस टाइप के लोग रहेंगे इसमें।
हाँ हाँ। तो सर देखो, जो भी एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर है, जो म्यूचुअल फंड में पाँच दस साल से इन्वेस्ट कर रहा है, जिसने फ्लेक्सी कैप फंड में भी इन्वेस्ट कर के रखा है, मल्टी कैप में, large and mid cap fund में भी इन्वेस्ट करके रखा है, उसमें बहुत सारे फंड्स हैं, तो कहीं ना कहीं पे आपके पास उसका एक्सपोजर होगा ही।
हम्म
अगर उसको नया फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना है और उसके पास एक्सपीरियंस भी है, they can look for this kind of funds.
हम्म
मगर जो एकदम नए इन्वेस्टर है उनको इस फंड में एसआईपी के थ्रू इन्वेस्ट करना चाहिए।
जाना चाहिए।
उसका भी एक रीज़न है कि स्पेशल सिचुएशन कभी लंबे समय तक स्पेशल सिचुएशन रह सकती है, तो आपको लोअर प्राइस पे यूनिट्स लंबे टाइम तक मिलते हैं और अचानक से आपका वैल्यू अनलॉक होता है।
हम्म हम्म
तो एसआईपी के लिए ये बहुत अच्छा एक मौका होता है, थोड़ा रिटर्न आपका ज़्यादा पोटेंशियली बन सकता है।
तरीका हो सकता है।
तो जो एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर है they can look for, because this is a different fund, ऐसे ज़्यादा फंड्स है नहीं इंडस्ट्री में, तो लोगों के पास अलोकेशन भी कम है।
हम्म
नए इन्वेस्टर है उसको इसमें एसआईपी के थ्रू देख सकते हैं इस फंड को, क्योंकि एसआईपी के लिए भी बहुत अच्छी कैटेगरी ये हो सकती है।
ओके, एक छोटा सा ब्रेक लेंगे यहाँ पे और ब्रेक से तुरंत वापस आके फिर इस डिस्कशन को आगे बढ़ाएं क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग है, क्योंकि एक नए तरीके का फंड है और क्या क्या सिचुएशन हो सकती है जो आपको बहुत इंटरेस्टिंग लग रही होंगी, लेकिन हो सकता है चिराग को ना लग रही हो या उसमें कोई बहुत दम ना हो, इसमें कोई बहुत मज़ा ना हो। छोटे से ब्रेक के बाद इस पर डिस्कस करेंगे।
स्वागत है एक बार फिर से आपका फायदेमंद फंड्स में और आज हम बातचीत कर रहे हैं स्पेशल अपॉर्चुनिटीज फंड के बारे में जो व्हाइट ओक हाउस की तरफ से आया है। और Chirag Patel हमें ये समझा रहे हैं कि क्या होती है स्पेशल अपॉर्चुनिटीज और उसमें ये कैसे चुनते हैं उसको, क्योंकि सब चीज़ें स्पेशल नहीं हो सकती, कहीं पे धोखा भी हो सकता है, तो उन धोखों से बचना बहुत ज़रूरी होता है ना। दिख तो रहा है कि यार लेकिन उसमें कुछ स्पेशल है नहीं, ये पिछले पंद्रह साल से इसमें स्पेशल ही बना हुआ है, ऐसा भी होता होगा ना बहुत बार कि इसमें कोई फर्क नहीं।
हो सकता है।
अब एक चीज़ बताइए मुझे, सेक्टोरली चूंकि आपने कहा कि अस्सी परसेंट इसमें रहेंगे, तो बाकी वो जो दस बीस परसेंट रहेंगे वो कौन से स्टॉक रखेंगे आप?
वो नॉर्मल अपने मतलब में हंड्रेड परसेंट भी रह सकता है स्पेशल, मगर एटी परसेंट तो आपके लिए कंपलसरी है। तो वहाँ पे हम जनरली कोई भी स्टॉक ले सकते हैं, ब्लू चिप भी खरीद सकते हैं।
वो ब्लू चिप खरीद लेंगे क्या? अरे ब्लू चिप कहाँ पैसा बनता है, वो पूरा एवरेज करके ख़राब कर देगा वो
हाँ, मतलब लिक्विडिटी के लिए नहीं, कुछ भी हो सकता है, ऐसा नहीं, ब्लू चिप, मिड कैप्स, कोई कुछ भी ले सकते हैं।
कुछ भी क्या उसमें।
लिस्टेड स्पेस में आप बाकी के बीस परसेंट,
तो एक तरीके से वो जो आपका बीस परसेंट है वो इसको हेज करने के लिए, राइट?
और कभी कोई अपॉर्चुनिटी आए तो you can quickly grab those opportunity with those twenty percent allocation.
Okay, अब ये स्पेशल सिचुएशन की जो होल्डिंग आपकी होगी, इसमें जनरली आप स्टोरी कितने समय में आपको लगता है कि प्ले आउट हो जानी चाहिए तब तक इसको आप होल्ड करेंगे, या इसमें से आपको लगता है कि यार प्ले हो ना हो, प्राइस में एक्शन हो गया तो अभी बाहर निकल जाना चाहिए, क्या स्ट्रेटजी होगी इसमें?
सर देखो, बेसिकली पूरा पोर्टफोलियो में ऐसा तो नहीं कि सारा ही लंबा टाइम लेगा और कुछ क्विकली एनकैश हो जाती है, कुछ को समय लगता है।
हम्म
इसमें एंट्री लेवल पे आपका स्पेशल सिचुएशन होना चाहिए, फिर मान लो वो नॉर्मल हो गया, ठीक है, उसके बाद ग्रोथ बहुत अच्छा है, you can continue to hold that stock for number of years, right.
हम्म
मगर दरमियान कोई दूसरी जगह पे अपॉर्चुनिटी आई है और जहाँ पे आपको मोस्टली एनकैश हो गई है तो you can quickly move to the another opportunities. तो बेसिकली ऐसा कोई मैंडेट नहीं है कि आपको कितना लंबा रखना है, मगर जैसे मैंने बोला कि स्पेशल अपॉर्चुनिटी कभी लंबे टाइम ले सकती है एनकैश होने में, कुछ छोटे टाइम में भी हो सकती है, but when you create a portfolio you also accommodate for those kind of risk.
आप स्पेशल सिचुएशन होने का इंतजार करेंगे या प्रीएम्प्ट भी करेंगे? आप
होने का इंतजार करेंगे, प्रीएम्प्ट करे तो, तो वो नॉर्मल हो गया, तो it has to be a special situation by any means in that, yes
प्रीएम्प्ट नहीं करेंगे, in the special situation है ना, जैसे इन द मनी के स्टॉक लेते हो वैसे इन वो सिचुएशन उस समय होनी चाहिए,
होनी चाहिए, कुछ तो होनी चाहिए, बिकॉज जब भी वो किया जाता है तब आपको वो नोट भी रखते हैं, so that is why it has to be a special situation when buying.
okay. हाँ, मतलब ये नहीं कि हम हमको लगता है इसमें होगा। जैसे एक बहुत प्रोबेबल है कि एक कंपनी है एफएमसीजी की जिसका बिकना तय है, अब वो आज बिके, एक साल बाद बिके या दो साल बाद बिके, पता नहीं किसी को। ऐसे ऐसे थीम्स को आप प्रीएम्प्ट नहीं करेंगे,
प्रीएम्प्ट मतलब में कुछ ऐसी उसमें भी चीज़ें हो जाए कि अब तक क्यों नहीं हो रहा था, हाँ अब तक क्यों नहीं हो रहा था और अब क्यों हो सकता है, उसका जब सिम्टम्स दिखने लगे then it can be categorize as a special.
दिखने लगे सिम्टम्स उसमें या तो हाँ। हाँ।
क्योंकि जैसे कि उसमें कोई फॉरेन पार्टनर ने स्टेक सेल कर दिया तो उससे वो प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है, इसको।
हम्म हम्म
फॉर एग्जांपल मैं आपको एक इवेंट बता रहा हूँ कि ये हो गया, तो ऐसी चीज़ें जब होती है तो अब यू कैन हैव कि अब ये रोड खुल गया है इसका,
जैसे आईटीसी में हुआ था,
हो सकता है,
है ना, उसमें एक, अब उसमें तो अभी निकलने वाली भी है या कोई और भी सोच कि कौन से सेक्टर्स में सबसे ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज आप लोगों को लगती है, या पता नहीं कहीं भी हो सकती है, नहीं ये कुछ, कुछ, कुछ जहाँ पे ज़्यादा उथल पुथल मचती रहती हो, ऐसे कोई आइडेंटिफिकेशन
कहीं पे भी हो सकती है, कहीं पे भी हो सकती है, ऐसा आप प्रीएम्प्ट नहीं कर सकते, एडवांस में आप नहीं डिसाइड कर सकते आपका सेक्टरल एक्सपोजर क्या रहेगा करके,
है? ये तो मतलब बहुत ही <laughs> इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि हमें पता नहीं लेकिन कभी भी कुछ भी हो सकता है।
कभी भी कुछ भी हो सकता है।
हम लोग मछली पकड़ने के लिए बैठे हुए हैं, जो आ गई उसको पकड़ी, सेक्टर एग्नोस्टिक है।
तो सेक्टर एग्नोस्टिक है, मतलब मैं बेंचमार्क का जो सेक्टर का वेट है और फंड का सेक्टर का वेट है उसमें बहुत सा डिफरेंस हो सकता है।
हम्म,
जैसे कि जनरली जो मार्केट कैप बेस्ड फंड होते हैं उसमें वो सेक्टर के आसपास ही अलोकेशन रहते हैं।
हम्म। इसमें मार्केट के डायनेमिक्स को भी आप लोग इंक्लूड करते हैं कि जैसे मार्केट बहुत चढ़ा हुआ है, स्पेशल सिचुएशन हुई है, लेकिन साला रिएक्ट ही नहीं कर रहा मार्केट, कुछ मज़ा नहीं आ रहा है इसमें, क्योंकि मार्केट उसको सपोर्ट कर रहा है।
हम्म।
कई बार ऐसा होता है कि मार्केट इतना बुल में है कि सिचुएशन क्रिएट होने के बावजूद करेक्शन नहीं आ रहा उसमें, तब क्या करते हैं आप लोग?
देखो सर, जहाँ पे स्पेशल सिचुएशन आएगी हम देखते हैं कि प्राइस करेक्शन ही देखते हैं,
हम्म। नहीं, सिचुएशन है, प्राइस में मूवमेंट नहीं आ रहा है, लेकिन सिचुएशन तो है, क्योंकि मार्केट इतना बुल ट्रेड में है कि कोई आदमी फर्क ही नहीं पड़ रहा किसी को।
प्राइस में मूवमेंट हम्म
बुरी खबर आई, जैसे अब रोज डेली बेसिस पे हम लोग देखते हैं कि यार इतना गंदा रिजल्ट है, स्टॉक गिर ही नहीं रहा क्योंकि प्री पोजीशन थी, या यार रिजल्ट तो ठीक ठाक था, उसमें कुछ गड़बड़ नहीं थी, फिर भी धुनाई हो गई उसकी।
प्रीपोजिशन थी। हम्म हम्म।
तो आप लोग प्राइस एक्शन आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या सिचुएशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है? क्या इसको कैसे फंसाएंगे?
देखो इसमें दो चीज़ होती है, एक तो इंट्रिंसिक वैल्यू की मूवमेंट जो हम देखते नहीं हैं नॉर्मली, हम प्राइस की मूवमेंट ही देखते हैं।
हाँ। हाँ,
कभी कभी आपको प्राइस की मूवमेंट कुछ नहीं लगती, मगर इंट्रिंसिक वैल्यू में बहुत मूवमेंट हो जाती है, उसका फंडामेंटल वैल्यू में, जिसको हम फेयर वैल्यू बोलते हैं।
ओके, ओके, हाँ।
तो वो फेयर वैल्यू आपको सही है, आपको किसी के साथ मार्केट प्राइस को कंपेयर करना है, आप किससे करोगे तो इंट्रिंसिक वैल्यू बोलते हैं या फेयर वैल्यू बोलते हैं, उसमें उथल पाथल हो सकती है, उसके बेसिस पे डिसाइड होता है कि ये अपॉर्चुनिटी को हमको कैसे एनकैश करना चाहिए, करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। So this all would be factored in.
तो मोटे तौर पर ये कह सकते हैं कि आंखें तो सबके पास है, सब लोग देख रहे हैं, इनके पास नज़र है देखने की कि आप भी देख रहे हो, हम भी देख रहे हैं, लेकिन हमको दिख रहा है कुछ और, और वहाँ पे हमें लग रहा है कि स्पेशल कुछ क्रिएट हो रहा है जो वैल्यू क्रिएट करेगा और उसको अपने फंड में ये शामिल किया जाएगा। इसीलिए इसका नाम भी है स्पेशल अपॉर्चुनिटीज़ फंड। और मुझे लगता है दिन भर में दो चार घटनाएं तो होती रहती हैं, केवल आपको असेस करना है कि कौन से में रियल अपॉर्चुनिटीज़ है। चिराग सर, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं आपको इस फंड के लिए।
Thank you Neeraj ji, thank you मुझे बुलाने के लिए, और सारे दर्शकों को भी बहुत बहुत बधाई और good return in the market.
जी बिल्कुल, तो इस शो को यहीं पे विराम देंगे। अगले हफ्ते एक और नए फंड और एक नए फंड मैनेजर से आपकी मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।